क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से। क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।
गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर। गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः।
नमस्कार दर्शकों, मैं पंडित चंदन सांडिल प्रतिदिन की तरह एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी दर्शकों का kundli darshan के कार्यक्रम में। और आज kundli darshan के इस विशेष कार्यक्रम में बात करेंगे साप्ताहिक राशिफल 5 November से लेकर 11 November 2018 का साप्ताहिक राशिफल के बारे में। जी हाँ, इस कार्यक्रम में जानेंगे कि ये पूरा सप्ताह आप सभी लोगों के लिए किस प्रकार से गुजरने वाला है। इस हफ्ते की शुरुआत धनतेरस से हो रही है। इसी हफ्ते दिवाली भी है और तुला राशि में तीन ग्रहों के संयोग से लक्ष्मी योग का निर्माण हो रहा है। तो ऐसे में ये जानना बिल्कुल जरूरी है कि यह पूरा हफ्ता आप लोगों के लिए कैसा रहेगा। तो चलिए जानते हैं आप सभी राशि वालों के लिए किस प्रकार से गुजरने वाला है। लेकिन उससे पहले आपको एक छोटी सी जानकारी, जिन दर्शकों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर पाए हैं वो वीडियो के नीचे लाल कलर के सब्सक्राइब लिखे हुए बटन पर क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फिर घंटे के आकार के बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें, जिससे आपको ऐसे ही वीडियो धर्म एवं ज्योतिष से जुड़ी अनेक महत्वपूर्ण रहस्यपूर्ण बातों की जानकारी की वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि वाले धनतेरस शुरू हो रहा है। यह सप्ताह आरंभ में आपके लिए सुखद रहेगा। कमाई के अवसर मिलेंगे और शुरू किया गया काम सफलतापूर्वक संपन्न होगा। आपकी कार्य कुशलता से ऑफिस में सम्मान मिलेगा। सहकर्मियों के साथ ताल में ताल बैठाकर काम करने में आप कामयाब रहेंगे। सप्ताह के मध्य में सगे संबंधियों और मित्रों के साथ उत्तम समय बिता पाएंगे। उत्साह, उमंग और धूमधाम से त्यौहार को मनाएंगे। घर में शुभ प्रसंगों का योग बनेगा। विवाह के इच्छुक लोगों के सामने विवाह के प्रस्ताव आ सकते हैं। पार्टनरशिप के धंधे में प्रगति होगी। जीवन साथी से कार्यक्षेत्र में सहयोग प्राप्त होगा।
9 एवं 10 तारीख के दौरान आठवें स्थान में चंद्रमा का उपस्थित रहना आपके लिए कुछ हद तक कष्टकारी हो सकता है, इसलिए सेहत का ध्यान रखना आपके लिए उचित होगा। चिंता एवं परेशानी इस दरमियान कुछ कर सकते हैं। आपको इस समय में भगवान शिव की आराधना विशेष रूप से करनी चाहिए। अब आइए जानते हैं वृषभ राशि वालों के लिए कैसा गुजरने वाला है ये पूरा सप्ताह। वृषभ राशि वाले, इस हफ्ते आप कैरियर और काम को महत्व दें। कोई महत्वपूर्ण लेन देन कर सकते हैं। कुछ अच्छा सीखने की इच्छा रहेगी। शिक्षा के क्षेत्र में प्रगति होगी। शेयर बाजार से लाभ होने के योग बन रहे हैं। प्रेम संबंधों में मधुरता आएगी। मकान से आर्थिक लाभ होने के योग दिख रहे हैं। 6 और 7 November को नरक चतुर्दशी और दीपावली है। इस दौरान धन प्राप्ति के योग दिख रहे हैं। किसी जगह नया निवेश भी आप कर सकते हैं। आपकी सकारात्मक स्थिति रहने वाली है। दोस्तों की ओर से इच्छित सहयोग प्राप्त होगा। कंपनी संबंधी मामलों में आपका परिश्रम और प्रयत्न रंग लाएगा। जीवन साथी के साथ संबंध बेहतर रहेंगे। सहयोग प्राप्त होगा। दिवाली के दिन मंगल का आपकी राशि से 10वें स्थान में भ्रमण करना आपके आत्मबल में वृद्धि करेगा। लेकिन शत्रु राशि में होने से पिता या उच्च अधिकारी के साथ आपके वैचारिक मतभेद पैदा हो सकते हैं। तारीख 8, 9 और 10 के दौरान पति पत्नी के बीच परस्पर सहयोग का संबंध बना रहेगा। घर में आनंददायक वातावरण का निर्माण होगा। किसी यात्रा पर भी आपको जाना पड़ सकता है। व्यावसायिक क्षेत्र में आपको धीमी गति से लाभ होगा। धैर्यपूर्वक कार्य करें इस अवधि में। घर और ऑफिस की जिम्मेदारियों को बहुत ही अच्छे तरीके से आप संभाल पाएंगे। घर में मेहमानों का आवागमन लगा रहेगा। अब आइए बात करते हैं मिथुन राशि के बारे में पूरे सप्ताह का साप्ताहिक राशिफल। मिथुन राशि वाले माता पिता के साथ आपके संबंध मधुर रहेंगे। विद्यार्थियों को पढ़ाई में सफलता मिलेगी। मकान वाहन प्राप्ति के योग दिख रहे हैं। 5 तारीख के दौरान कोई गलत व्यक्ति आपको कहीं फंसा सकता है, इसलिए संभल कर रहें। घर परिवार और संतान की देखरेख आपकी प्राथमिकता में शामिल रहेंगे। समय की स्थिति आपके पूरी तरीके से पक्ष में नहीं रहने के वजह से आपको इस अवधि में वाद विवाद से बचना चाहिए। जमीन मकान के विवाद से कोर्ट कचहरी के योग दिख रहे हैं। वाहन भी सावधानीपूर्वक चलाएं।
छः सात तारीख को शेयर बाजार से आर्थिक लाभ मिल सकता है। प्रेम प्रकरण में सफलता मिलने की योग दिख रहे हैं। आठ तारीख की दोपहर तक का समय यात्रा प्रवास में सफलता दिलाएगा। सामाजिक कार्यों में भाग ले सकते हैं। नौकरी करने वालों के लिए यह दिन सफलतापूर्वक गुजर जाएगा। आठ तारीख की दोपहर के बाद और नौ एवं दस तारीख के दौरान कोई कीमती उपहार आपको मिल सकता है। आप अपने घर परिवार हेतु खर्च का विचार बना सकते हैं। कुछ जरूरी चीज़ें घर परिवार के लोगों के लिए ला सकते हैं। आपको अपने इनकम के स्रोत को बढ़ाने में भी सफलता प्राप्त होगी। दूसरों की मदद करके उनकी उन्नति में आप सहायक रहेंगे। आपके लिए उन्नति का समय इस अवधि में बना रहेगा। अब आइए बात करते हैं कर्क राशि के बारे में। कर्क राशि वाले इस हफ्ते उत्साहपूर्वक त्यौहार का आनंद ले सकेंगे। आपके निर्धारित काम समय पर पूरे हो जाएंगे। रिश्तेदारों और दोस्तों के साथ आपका समय अच्छा व्यतीत होने वाला है। संपत्ति संबंधी चल रहा विवाद समाप्त होगा। इस हफ्ते छः और सात तारीख की दोपहर तक खर्च की मात्रा कुछ अधिक रहेगी। मन अशांत रह सकता है। आप कुछ अधिक भावुक रहेंगे। लोगों से जिस स्नेह और सहयोग की अपेक्षा रख रहे हैं वो नहीं मिलने से निराश हो सकते हैं। आपके लिए बेहतर होगा कि आत्मविश्वास बनाए रखें और दूसरों पर आश्रित ना हो। किसी प्रतिष्ठित व्यक्ति से विवाद की आशंका दिख रही है। दीपावली के बाद का समय अधिक अनुकूल रहने वाला है। नया अनुभव प्राप्त होगा। किसी यात्रा पर जा सकते हैं। साथियों के साथ समय गुजरेगा। मांगलिक कार्य में व्यस्त रह सकते हैं। सामाजिक समारोह में शिरकत करने का मौका मिलने वाला है। बच्चों से प्यार और सम्मान बढ़ेगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि सिंह राशि। सिंह राशि वाले सप्ताह के आरंभ में सुखों की प्राप्ति होने वाली है। आप लोगों के काम आएंगे। मित्रों के साथ आत्मीयता में वृद्धि होगी और कहीं बाहर घूमने जाने का कार्यक्रम बनेगा। छह तारीख से मंगल आपकी राशि से सातवें भाव में भ्रमण करेगा। आपके विचारों में उग्रता रहेगी। जीवन साथी के साथ वैचारिक मतभेद रह सकता है। कार्य स्थल पर परेशानियां रह सकती है। आप अपने क्रोध पर नियंत्रण रखें। वाहन ध्यानपूर्वक चलाएं। छः और सात तारीख के दौरान त्यौहार के कारण घर में आनंद एवं उल्लास का वातावरण बना रहेगा। स्वयं और परिवार के लिए कुछ खरीदारी भी आप कर सकते हैं। आठ तारीख के दोपहर के बाद का समय मध्यम है। नौ और दस तारीख के दौरान आपका कोई कार्य बिगड़ सकता है। सूझबूझ और समझदारी से काम लेना चाहिए।
अब आइए बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वाले, सप्ताह के आरंभ में आप अपने व्यक्तित्व और प्रदर्शन पर अधिक ध्यान दें। सौंदर्य और प्रसाधनों, आभूषणों और वस्त्रों की खरीदारी पर महिला जातकों का खर्च अधिक हो सकता है। साहित्य लेखन अथवा कला के क्षेत्र से जुड़े जातकों को श्रेष्ठ प्रदर्शन करने का अवसर प्राप्त होगा। सप्ताह के मध्य में अभी तक बोए हुए को काटने का समय आएगा, ऐसा कहा जा सकता है। अर्थात कि आपने जो पीछे कुछ प्रयास किए हैं, अच्छा या बुरा, उसका आपको परिणाम उसी रूप में प्राप्त होगा। सप्ताह के इस मध्य का काल आपको बहुत ही धैर्यपूर्वक गुजारना चाहिए। आमदनी के लिए आप नए स्रोत तैयार कर पाएंगे। ननिहाल पक्ष की ओर से कोई शुभ समाचार प्राप्त होगा। विरोधी अथवा प्रतिद्वंदी की चाल उल्टी पड़ेगी और आप अपने आत्मविश्वास से कार्य में सफलता प्राप्त अवश्य ही कर लेंगे। मुश्किल स्थिति में इष्ट देव की आराधना करने से आप ताजगी का अनुभव कर पाएंगे। विदेश के कार्य से जुड़े लोगों के लिए समय अनुकूल रहने वाला है। विदेश गमन की संभावना भी दिख रही है। छात्रों को अपनी मेहनत का फल मिलता रहेगा। अब आइए बात करते हैं तुला राशि के बारे में। तुला राशि वाले, सप्ताह में कोई करीबी व्यक्ति आपके भावनाओं को ठेस पहुंचा सकता है। संबंधियों से कोई छोटा मोटा विवाद हो सकता है। स्वास्थ्य नरम रहेगा। बदलते मौसम और काम का दबाव स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकता है। अनावश्यक उतावलापन और तेज ड्राइविंग ड्राइविंग की वजह से चोट लगने की आशंका दिख रही है। छः और सात तारीख के दौरान परिवार के साथ समय गुजार सकते हैं। साझेदारों एवं पार्टनर के साथ चल रहा विवाद दूर होगा। व्यवसाय के मोर्चे पर आपकी समस्या का हल निकलेगा। किसी पुराने दोस्त से मुलाकात हो सकती है। उनके साथ कहीं बाहर जाने का आयोजन का कोई संभावना दिख रहा है। सात तारीख से मंगल आपकी राशि से पांचवें स्थान में गोचर करेंगे, जिससे प्रेम में असफलता मिलने की संभावना बन रही है। आपकी वाणी की वजह से करीबी दोस्तों से आपको कुछ निराशा हाथ लग सकती है, इसलिए अपने वाणी पर नियंत्रण रखें। विद्यार्थियों को भी पढ़ाई में कुछ अवरोध आ सकता है। आपके अविचारिक कदमों की वजह से आपका कोई कार्य भी बिगड़ सकता है, इसलिए कोई भी कार्य सोच विचार कर ही करें। आठ, नौ और दस तारीख के दौरान आपके लिए मिश्रित फलदायी समय रहने वाला है। मानसिक शांति रहेगी। सप्ताह का अंत आपके लिए समान बना रहेगा। अब आइए बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के बारे में। वृश्चिक राशि वाले सप्ताह के प्रारंभिक चरण में सामाजिक क्षेत्रों में आपको पद प्रतिष्ठा प्राप्त होगी। समाज के लिए आप कोई जवाबदेही ले सकते हैं। आमदनी में वृद्धि होने का संकेत दिखाई दे रहा है। आमदनी के नए स्रोत तैयार करने की आपकी योजना में अब आशा की किरण दिखाई देगी। कार्य में व्यस्तता अधिक रहेगी। नौकरी में पदोन्नति प्राप्त हो सकती है। नए अवसर की खोज में हैं तो इंटरव्यू का बुलावा आ सकता है। छह तारीख से मंगल अपनी राशि से चतुर्थ स्थान में भ्रमण करेगा, जिससे मकान संपत्ति के लेन देन में सावधानी बरतें। पारिवारिक समस्या खड़ी हो सकती है। माता पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। मन अस्वस्थ रह सकता है। क्रूरता और हिंसा की भावना में वृद्धि हो सकती है। विद्यार्थियों को विद्या अध्ययन में अवरोध आ सकता है। छः, सात और आठ तारीख को दोपहर तक आपके व्यापार में उतार चढ़ाव आ सकता है। प्रेम संबंधों में सावधानी बरतें। पड़ोसियों के साथ बोलचाल हो सकती है। खर्च में वृद्धि होगी। कार्य दक्षता में कमी आएगी। कार्य कुशलता में कुछ नॉर्मल कमी देखने को मिल सकती है। आपकी सफलता देखकर दूसरों को ईर्ष्या भी हो सकती है। सप्ताह के दूसरे भाग में शत्रु और विरोधी परास्त होंगे। रुके हुए किसी कार्य आपको किसी मित्र के सहायता से पूरा करने में सफलता प्राप्त हो सकता है। ससुराल की तरफ से भी कोई शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है। अब आइए बात करते हैं धनु राशि के बारे में। धनु राशि वाले सप्ताह के आरंभ में विद्यार्थियों को पढ़ाई में सफलता प्राप्त होगी। वाहन चलाते समय सावधानी बरतें। कोर्ट कचहरी का योग बन रहा है। सरकारी कामकाज में अनुकूलता रहेगी। व्यवसाय में नई योजना बना सकते हैं तथा नौकरी में आपकी तत्परता और कर्तव्य पारायणता का उल्लेख होगा, अर्थात आपके कार्य की तारीफ होगी। आपको नई जवाबदेही और कोई प्रमोशन भी मिल सकती है। स्टूडेंट्स को पढ़ाई एवं कैरियर के मामले में प्रगति के योग देख रहे हैं। पारिवारिक तनाव से राहत मिल सकती है। 9 और 10 तारीख के दौरान कलह अथवा वाद विवाद हो सकता है। आपके स्वभाव की उग्रता के कारण छोटे मोटे विषय बड़े झगड़े में परिवर्तित हो सकती है। आर्थिक खींचतान आपकी व्याकुलता बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। घर परिवार में तनावपूर्ण वातावरण हो सकता है, इसलिए जरूरी है खुद को शांत बनाए रखने का प्रयास करें।
अब आइए बात करते हैं मकर राशि के बारे में। मकर राशि वाले सप्ताह के आरंभ में आर्थिक लाभ होगा और पैतृक संपत्ति से संबंधित विषयों का समाधान होगा। जो कार्य आपने सोचा है वो शुरू होने का योग दिख रहा है। नाते रिश्तेदारों तथा मित्रों के साथ समय बिता सकते हैं। त्यौहार का स्वागत पूरे हर्ष उल्लास और जोश के साथ करने वाले हैं। आपको इस दौरान नई आशा और उम्मीद दिख रही है। छुट्टी का दिन परिवार के साथ हंसी खुशी व्यतीत करेंगे। 6 और 7 तारीख तथा 8 तारीख के दोपहर तक का समय आपके खर्च की मात्रा में कुछ वृद्धि का योग दिखा रहा है। मानसिक शांति में कुछ कमी आ सकती है। आप भावुकता के लिए प्रेमीजनों से प्रेम और स्नेह पाने का प्रयास करेंगे, परंतु ना मिलने से उदास रह सकते हैं। आत्मविश्वास में भी कुछ कमी आ सकती है। किसी दूसरे पर आश्रित होना आपके लिए अच्छा नहीं है। मानहानि होने का भी कुछ योग दिख रहा है। किसी प्रतिष्ठित व्यक्ति के साथ विवाद होने की संभावना बन रही है। 9 और 10 तारीख के दौरान का समय आपके पक्ष में रहेगा। नए अनुभव प्राप्त होंगे। यात्रा पर जाने का कार्यक्रम बन सकता है। बुजुर्गों के साथ कुछ समय आप बिता सकते हैं। मांगलिक कार्यों में आप कुछ व्यस्त भी रह सकते हैं। सामाजिक समारोह में जाने का कार्यक्रम भी बन सकता है। संतान की ओर से प्रेम और आदर प्राप्त होगा। अब आइए बात करते हैं कुंभ राशि के बारे में। कुंभ राशि वाले सप्ताह के आरंभ में स्वास्थ्य के विषय में कुछ चिंतित हो सकते हैं आप, इसलिए पानी से संभल कर रहने का आपको विशेष सलाह है, नहीं तो आपके स्वास्थ्य में पानी से संबंधित कुछ बीमारी हो सकती है। परिवार में माता की तबीयत को लेकर भी कोई चिंता आपके मन में हो सकती है। जमीन संपत्ति के दस्तावेजों को सावधानी से रखें, कभी भी आपको इसकी जरूरत पड़ सकती है। विद्यार्थियों के लिए कठिनाई भरा समय हो सकता है। धर्म और आध्यात्मिक विषय में रुचि रखने वालों के लिए यह समय अनुकूल है। संतान के विषय में कोई मानसिक तनाव आपको हो सकता है। आप अपने प्रिय व्यक्तियों से मुलाकात करते समय कोशिश करें अपने वाणी पर नियंत्रण रखें। शेयर सट्टे का काम यदि आप करते हैं तो बहुत ही सावधानी पूर्वक करें। लालच में आकर मनमाना निवेश करेंगे तो लाखों का नुकसान होते आपको देर नहीं लगेगा।
आप बौद्धिक विचार विमर्श से यथासंभव दूर रहें, क्योंकि कुछ लोग इस समय में आपको गुमराह भी कर सकते हैं। सप्ताह के अंत में व्यापारियों और नौकरी पेशा लोगों दोनों के लिए समय लाभकारी हो सकता है। वरिष्ठ अधिकारियों की कृपा दृष्टि से प्रमोशन की संभावना दिख रही है। काम के सिलसिले में कहीं बाहर जाना पड़ सकता है, इसलिए आप इसके लिए तैयार रहें। गृहस्थ जीवन में परस्पर संवाद बना रहेगा। सप्ताह के अंतिम समय में आपको विविध क्षेत्रों में यश कृति का लाभ होगा। अंतिम समय आपके लिए बहुत ही अनुकूल रहेगा। अब आइए बात करते हैं अंतिम राशि मीन राशि। सप्ताह के आरंभ में बड़ों से आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। पति पत्नी के बीच परस्पर सहयोगपूर्ण व्यवहार रहने वाला है। घर में हंसी खुशी का वातावरण रहेगा, जो आपके अंदर एक नई ऊर्जा और उत्साह का संचार करने वाला है। आपके व्यापार में धीमी परंतु स्थिर गति से लाभ प्राप्त होने के योग दिख रहे हैं। ऑफिस की जवाबदेही को भी बहुत उत्तम ढंग से आप निभा पाएंगे। 6, 7 और 8 तारीख की दोपहर तक आप में संतोष का अभाव कुछ हद तक हो सकता है। आपके द्वारा किए गए अपेक्षित परिणाम आपको नहीं मिलेगा। व्यापार में नुकसान से आपका मन कुछ उदास हो सकता है। इस अवधि में अनावश्यक खर्च भी हो सकता है। 7 तारीख से आपके खर्च में वृद्धि होगा। विदेश गमन का भी योग बन रहा है। पारिवारिक समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। 8 तारीख को दोपहर के बाद और 9-10 तारीख के दौरान स्थिति सामान्य रहेगी। सरकारी विषयों में इस अवधि में आपको कुछ सफलता प्राप्त हो सकती है। किसी के साथ हो रही गलतफहमी का निराकरण हो जाएगा। मित्रों से, विशेषकर स्त्री मित्र से खर्च अथवा नुकसान हो सकता है, इसलिए इस तरफ आपको विशेष ध्यान देने की जरूरत है। पेट में कुछ तकलीफ महसूस कर सकते हैं, इसलिए स्वास्थ्य का भी विशेष ध्यान रखें। तो दर्शकों, आपने देखा क्या कहता है आपका साप्ताहिक राशिफल। जाने से पहले आप एक बार इस चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और वीडियो पसंद आए तो शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी अगले कार्यक्रम में, तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी, राधे राधे।
क्या कहती है आपकी राशि, जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।